मित्रों जय मतादी कैसे हैं आप सब ये बताने के लिए कमेंट में जय मतादी जरूर लिखें मातारानी आप सभी का कल्यान करेंगे मित्रों राम नौमी साल 2022 में कब है जानिये दिन वतारिक क्या है पूजा करने का सुभ मोहुर्द कब है और पूजा विधिक क्या है जानेंगे इस वीडियो में लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो लाइक करेंगे और जादे से जादे सेयर करेंगे मित्रों हिंदो पंचांग के अनुसार चैत्रमास की नौमी तिथी को राम नौमी के रूप में मनाया जता है चैत्रमास की प्रतिप्रदा से लेकर नौमी तक नौरात्री भी मनाई जाती है इस दिन माता दूर्गा का पूजन करने का विशेस्त महत्व है और नौरात्री के दसमें दिन राम नौमी मनाई जती है मान्यता है कि राम नौमी हिंदुओं के प्रमुक तेवहारों में से एक है जो भगवान राम के जन्म दिवस के रूप में मनाई जती है जो कि भगवान विश्रू के साथ में अवतार थे मान्यता है कि आज के दिन भक्त गन रमायर का पाट करते हैं राम रच्छा स्रोत भी पड़ते हैं बहुत सी जगहों पर भजन किर्टन का आयोजन भी होता है और भगवान राम की मूर्ती को फूल माला से सजाते हैं और इस्थापित करते हैं भगवन राम की मूर्ती को पालने में छुलाते हैं अब राम नौमी की पूजा विधी को भी जान लेते हैं सबसे पहले इसनान करके पवित्र होकर पूजा इस्थल पर पूजन सामगरी के साथ बैठ जाएं पूजा में तूलसी का पत्ता और कमल का फूल अवस्य होना पूटी महिला सभी लोगों की माथे पर बिजय तिलक लगाएं फिर पूजा समाप्त करें एक कथा की अनुसार रावन अपने राज्यकाल में बहुत अत्याचार करता था उसके अत्याचार से पूरिधर्ती और देव लोग परिसान रहता था क्योंकि रावन ने ब्रम्हा जिसे अमर होने का वर्दान प्राप्त किया था इसलिए उसको मरने का भाय नहीं था उसके अत्याचार से तंग होकर देवतागर भगवान बिश्डु के पास गए और प्रार्थना करने लगे प्रार्थना को सुनकर भगवान बिश्डु ने राजा दसरत की पत्नी कौसल् से राम के रूप में जन्म लिया और रामण का बद करके उनके आतंक से सब का कल्यान किया तब से लेकर आज तक चैत्र की नौमी तिथी को राम नौमी के रूप में मनाया जाता है ऐसा भी कहा जाता है कि राम नौमी के दिन ही स्वामी तूल्ची दास ने राम चरित मानस की रचना भी की थी मित्रों अब जान लेते हैं कि राम नौमी कम मनाई जाएगे तो आपको बताते कि साल 2022 में राम नौमी दस अप्रज दिन रवी वार के दिन मनाई जाएगे और नौमी पूजा करने का सुब महूर्त है सुबह ग्यारा बचकर छो मिनट से लेकर दोपहर एक बचकर उन्तालिस मिनट तक रहेगा यानि पूजा करने की कुल अधी होगी दो घंटे बतिस मिनट राम नौमी मध्यान की समय पूजा करने का समझ है दोपहर बारा बचकर बाइस मिनट पर